marvel के कुछ प्रोजेक्ट को छोड़ के क्या आपको भी फेज़ फोर थोड़ा ठंडा लगा? तो अगर ऐसी बात है तो अब बहुत जल्दी गर्मी आने वाली है फेज़ फाइव में, क्योंकि यहाँ पे marvel कुछ बेहतरीन प्रोजेक्ट को अनाउंस किया है और यहाँ पे कुछ ऐसी लीक आई है जो कि ऑडियंस की हाइप को और बढ़ाने वाली है। तो आज हम लोग उसको समझने वाले हैं। हालांकि इस वीडियो में मैं सब कुछ कवर नहीं कर पाऊंगा, लेकिन कोशिश करूंगा जितना भी अभी अपडेट आया है वो सब आपको बता दूं। आगे की वीडियो में और डिटेल में सब बात करेंगे। तो दोस्तों कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके बताइए कि यहाँ पे आपका फेवरेट सुपर हीरो कौन है जिसकी आप सोलो मूवी देखना चाहते हैं जो बिल्कुल नया आ जाए marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाइए। तो दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं बिल्कुल नई अपडेट से। अब आज सुबह जब मैं उठा तो मुझे सामने दिखाई दिया I am ग्रूट का ट्रेलर। हालांकि उसकी जो लेंथ है वो टीजर के बराबर है, लेकिन आप लोग तो जानते हैं ये जो टीवी सीरीज है वो शॉर्ट के रूप में आने वाली है। तो यहाँ पे ये टीजर के फॉर्मेट में ट्रेलर हो गया था जो कि देखने में काफ़ी क्यूट लगा था और सुनने में ये भी आ रहा है कि आगे जाके हम लोग को इसी शॉर्ट में रॉकेट रकून का भी केमियो दिखाया जाएगा। हालांकि यहाँ पे आगे की अगर हम लोग बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मुझे लगी है वो है यहाँ पे कुछ ट्रेडमार्क जो कि marvel स्टूडियोज़ ने रजिस्टर की है, जिसमें नाम आता है एवेंजर्स सीक्रेट वॉर का, कैंग डायनेस्टी का, यहाँ तक कि थंडरबोल्ट का और यहाँ पे Captain America the new world order. अब ये सब देखने के बाद यहाँ पे एक चीज़ तो कंफर्म है कि ये सब जो ट्रेडमार्क है वो लीक के रूप में आए हैं, लेकिन इनकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट लोगों के साथ बहुत जल्दी marvel स्टूडियोज की तरफ से हम लोग को देखने को मिलने वाली है। लेकिन दोस्तों इसमें भी एक इंपॉर्टेंट मूवी है जो कि है एवेंजर्स कैंग डायनेस्टी। जैसे कि आप लोग को याद होगा यहाँ पर मूवी के साथ विलन का भी नाम ऐड हो जाता है, जैसे कि एवेंजर्स एज ऑफ अल्ट्रॉन। उसी तरह दोस्तों कैंग का भी नाम ऐड हुआ है और यहाँ पे इसकी तो मूवी बननी थी क्योंकि हम लोग को पता है कि कैंग कैसे मल्टीवर्स में कंट्रोल करेगा। हालांकि यहाँ पे वेरिएंट्स काफ़ी अलग हो सकते हैं जो एक दूसरे को बिल्कुल पसंद नहीं करते, जैसा कि हम लोग को लोकी की टीवी सीरीज के आखिरी एपिसोड में देखने को मिला था। और यहाँ पे कोई कैंग खतरनाक हो सकता है और कोई कैंग थोड़ा सीधा हो सकता है, जैसे कि ह्यू रिमेस अपने आप को अच्छा कैंग मानता था। लेकिन इन सब के अलावा ये जब मूवी आ गई है तो एक चीज़ समझने वाली बात है कि यहाँ पे हम लोग को वैरायटी ऑफ सुपर हीरो मिलेंगे और कुछ पास्ट मूवी का भी कनेक्शन दिखाया जाएगा, जिसमें हम लोग को जो वेरिएंट्स है वो दिखाए जाएंगे। अब जैसे कि अगर हम लोग बात करें Doctor Strange multiverse of madness की, जहाँ पे सुप्रीम स्ट्रेंज ने अपनी जान गंवा दी थी या फिर के इल्यूमिनाटी के टीम मेंबर ने उनके कहने पर उन्हें खत्म कर दिया। यहाँ पे कुछ कैंग के अकॉर्डिंग उनका सबसे बड़ा दुश्मन आयरन मैन हो सकता है। वैसे यहाँ पे अगर हम लोग बात करें कैंग डायनेस्टी की तो कुछ यूनिवर्स ऐसे हो सकते हैं जहाँ पे आयरन मैन की जगह कोई दूसरे सुपर हीरो उसको रिप्लेस किए हो। जैसे कि मान लीजिए अगर हम लोग बात करें अर्थ 838 की, तो यहाँ पे जो कैंग का सबसे बड़ा विलेन होगा वो हो सकता है सुप्रीम स्ट्रेंज हो। और यहाँ पे कैंग ने ऐसा सिनेरियो बनाया हो जिसकी वजह से उन्हें डार्क होल्ड यूज करके यहाँ पे एक ऐसा कियोस एनवायरनमेंट क्रिएट कर दिया जिसकी वजह से बाद में जाके उन्हीं की डेथ होगी। हालांकि थैनोस तो खत्म गया। अब जैसे कि अगर हम लोग बात करें अपने करंट अर्थ की, तो यहाँ पे भी थैनोस का एंड हुआ है, लेकिन बाद में क्या हुआ, टोनी स्टार्क तो चला गया ना। यानी दोस्तों हर एक यूनिवर्स में यहाँ पे कैंग के कुछ अलग विलेंस हो सकते हैं जिन्हें कैंग को खत्म करना काफी जरूरी हो जाता है। और मे भी दोस्तों अगर हम लोग बात करें कैंग डायनेस्टी की, तो अभी करंटली कैंग का सबसे बड़ा दुश्मन है वो अपने करंट यूनिवर्स के डॉक्टर स्ट्रेंज है, जिनकी तीसरी आंख खुल गई है क्योंकि वो पूरे मल्टीवर्स को बचाने के लिए निकल गए हैं। और यहाँ पे कैंग चाहता ही था एक तरीके से इनकर्जन हो ताकि मल्टीवर्स वॉर हो जाए और आपस में जितने भी सुपर हीरो या फिर सुपर विलन हैं वो सब बैटल करने लगे। लेकिन बात यहीं पे खत्म नहीं होती, अभी आगे जाके ये देखना पड़ेगा क्या हम लोग को कैंग का कोई अच्छा वर्जन भी दिखाई देता है जो कि आगे जाके कैंग का सामना करे। जैसे कि कैंग का एक यंगर वर्जन है जिसका नाम है आयरन लैड, और यहाँ पे हो सकता है वो यंग एवेंजर्स टीम को ज्वाइन करे। लेकिन इन सब के अलावा यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि कल की डेट में ब्लैक पैंथर 2 का ट्रेलर आने वाला है और यहाँ पे हम लोग को काफ़ी डिटेल में दिखाया जाएगा कि आखिरकार टचाला के जाने के बाद वकांडा में क्या हुआ है। और उसी ट्रेलर में हम लोग को पहली बार नेमर का ऑफिशियल लाइव एक्शन रूप दिखाया जाएगा। हालांकि यहाँ पे हम लोग को बहुत से कॉन्सेप्ट आर्ट दिखाई दिए हैं। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं शूरी को, ओकॉय, नेमर, अटूमा को। लेकिन यहाँ पे पहली बार जब ये हम लोग को लाइव एक्शन रूप में दिखा देंगे और इनकी हम लोग को रियल ताकत पता चलेगी तब जाके मजा आएगा। क्योंकि दोस्तों एक तरीके से ब्लैक पैंथर वकांडा फॉर एवर यहाँ पे फेज 5 की पहली मूवी होगी, क्योंकि थॉर लव एंड थंडर तो फेज 4 की थी और यहाँ पे ये हम लोग को नवंबर में देखने को मिलने वाली है। अब देखते हैं इसकी कितनी हाइप होती है। हालांकि यहाँ पे हाइप के अलावा ऑडियंस का इस मूवी से एक अजीब तरीके का इमोशनल अटैचमेंट भी है, क्योंकि जो हम लोग के मेन हीरो हैं जिनका नाम है सर चैडविक बोसमैन, वो हम लोग के बीच में नहीं है। और यहाँ पे देखना पड़ेगा कि उनको marvel स्टूडियोज कितने अच्छे तरीके से ट्रिब्यूट देता है। बात करें अगर हम लोग कुछ और अपडेट की तो यहाँ पे पहला लुक भी सामने आया है जो कि है spiderman freshman year का। नाम सुन के तो ऐसा लग रहा था इसमें हम लोग को स्पाइडरमैन की ओरिजिन दिखाई जाएगी कि कैसे यहाँ पे पीटर पार्कर को स्पाइडरमैन की ताकत मिली। लेकिन दोस्तों यहाँ पे कुछ और ही केस हो रहा है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आप लोग एक सीन देख सकते हैं जहाँ पे नॉर्मन ऑसबॉर्न यहाँ पे पीटर का होम विजिट कर रहे हैं और बगल में आंट मे भी है। और नॉर्मन ऑसबॉर्न की अगर आप लोग हेयर स्टाइल देखेंगे तो वो बिल्कुल कॉमिक एक्यूरेट है। तो मेरे हिसाब से इसके भी जो भी इवेंट्स हो रहे होंगे वो किसी ऑल्टरनेट रियलिटी में हो रहे होंगे। यहाँ पे हम लोग को इनके अलावा बाकी विलन्स और सुपर हीरो भी दिखाई दे रहे हैं। कहा तो ये भी जा रहा है कि डॉक्टर ऑक्टो ऑक्टेवियस का भी चीज़ें रिवील हुई है और यहाँ पे डॉक्टर स्ट्रेंज का भी काफ़ी इंपॉर्टेंट कैमियो होने वाला है। और मे भी दोस्तों आगे जाके ये करंट marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स से भी कनेक्ट हो जाए। अब देखना ये है ये सब कैसे होता है। बात करें दोस्तों अगर हम लोग marvel ज़ॉम्बीज़ की तो यहाँ पे भी हम लोग को इसका पहला लुक देखने को मिला है जहाँ पे हम लोग काफ़ी कैरेक्टर्स को देख सकते हैं। लेकिन इन सब के अलावा यहाँ पे अगर हम लोग बात करें आगे Captain America the New World Order, तो यहाँ पे ये देखना पड़ेगा क्या सैम विल्सन के साथ बकी बार्न्स टीम अप करेगा कि नहीं और यहाँ पे कौन से मेन विलन हो सकते हैं। हालांकि यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इस टाइटल की तो मे भी हो सकता है हाइड्रा फिर से जिंदा हो जाए, क्योंकि यहाँ पे रेड स्कल की वापसी हो गई है जो कि पहले कंफर्म हो चुका है, लेकिन अभी तक वो कहाँ है सिनेमैटिक यूनिवर्स में ये किसी को नहीं पता चला। तो हालांकि यहाँ पे काफ़ी लंबी प्लानिंग चल रही होगी जो कि आगे जाके हम लोग को सीधे कैप्टन अमेरिका 4 में दिखाई देगी। लेकिन यहाँ पे अभी अगर आप लोग marvel स्टूडियोज के ऑफिशियल पेज पे जाएंगे तो वहाँ पे हम लोग को 2-3 अनाउंसमेंट देखने को मिली है और अभी जो उसका लास्ट पोस्ट है वो I am Groot का ट्रेलर है। यानी दोस्तों अभी तो बहुत कुछ होना बाकी है जहाँ पे हम लोग को एक से बढ़कर एक सरप्राइज देखने को मिल सकता है। यानी दोस्तों फेज़ 4 की अगर हम लोग बात करें तो वो तो बस एक शुरुआत थी यहाँ पे नए कैरेक्टर्स को क्रिएट करने की या फिर पुराने कैरेक्टर्स को फेयरवेल देने की। जैसे कि ब्लैक विडो चली गई है थॉर कैसा लग रहा है कि वो अपनी अलग जर्नी पर निकला है, लेकिन मुझे लग रहा है थॉर फाइव की अनाउंसमेंट बहुत जल्दी होने वाली है, जहाँ पे थॉर हरकुलिस से बैटल करेगा। लेकिन यहाँ पे हरकुलिस के एक्टर का कहना है कि अभी उनको कुछ नहीं पता कि आगे जाके उनके कैरेक्टर के साथ क्या होने वाला है। यानी दोस्तों अभी तक थॉर फाइव की कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आई है। अगर ऐसा होता तो यहाँ पे हरकुलिस के एक्टर को पता चलता या फिर वो एंड्रू गारफील्ड बनने की कोशिश कर रहे हैं, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन इन सब के अलावा कुछ और ऐसी मूवीज़ है या फिर क्या कुछ और ऐसे टाइटल है जिनका ट्रेडमार्क रिलीज हुआ है या फिर के रजिस्टर्ड हुआ है, इसका नाम है मल्टीवर्स सागा। अब दोस्तों जैसे कि हम लोग को पता होगा एक तरीके से इन्फिनिटी जो सागा था वो था फेज़ वन से लेके फेज़ थ्री तक। अब यहाँ पे जो फेज़ फोर से लेके आगे के जितना भी फेज़ कवर होगा उसका नाम है मल्टीवर्स सागा, जहाँ पे हम लोग को एवेंजर्स सीक्रेट वॉर और कैंग डायनेस्टी जैसे मूवी देखने को मिल रही है। लेकिन इन सब के अलावा अभी भी एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट बाकी है जो कि है फैंटास्टिक फोर के कास्ट की। हालांकि यहाँ पे कहना है कि एंटमैन क्वांटम मेनिया में कैंग के अलावा हम लोग को मोडॉक दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पे फैंटास्टिक फोर के एक कैरेक्टर का भी केमियो होगा क्योंकि उनकी हेल्प कर सकता है कैंग से बैटल करने में। और यहाँ पे अगर हम लोग बात करें डॉक्टर डूम की,
तो कहा जा रहा है कि उनकी भी एक सोलो टीवी सीरीज पे वर्क चल रहा है।
यहाँ पे वो डॉक्टर स्ट्रेंज के साथ टीम अप होते हुए दिखाई देंगे और वो बैटल करेंगे मेफेस्टो से। आप लोग पता है डॉक्टर डूम एक ऐसे विलन हैं जो कि आयरन मैन की टेक्नोलॉजी और डॉक्टर स्ट्रेंज का मैजिक दोनों को कंट्रोल करके एक अजीब सी चीज़ बनाना जानते हैं और यहाँ पे वो काफ़ी खतरनाक हो सकते हैं एवेंजर 5 मूवी के लिए।
तो दोस्तों ये थी अमेजिंग अपडेट के रिलेटेड थी नई marvel मूवीज और टीवी सीरीज के अनाउंसमेंट से। होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वैसे आपकी क्या व्यूज़ इस पर्टिकुलर टॉपिक पे अपनी व्यू जरूर कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आप ऐसे इंस्पायर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके मैं सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाएगा।